Hello everyone, welcome to tutorials point. इस वीडियो में हम शुरू करेंगे एक नया चैप्टर एंड चैप्टर का नेम है Statistics. तो देखिए, आप अपने आसपास के डेली लाइफ में बहुत तरह का इंफॉर्मेशन देखते होंगे, सुनते होंगे एंड ये इंफॉर्मेशन किस फॉर्म में होता है? Facts, numerical figures, graphs, tables and किसी भी तरीके से। एंड ये इंफॉर्मेशन आपको कैसे मिल सकता है? आपने न्यूज़पेपर में पढ़ लिया, टीवी में न्यूज़ देखा, वहाँ पे इंटरनेट पे आप सर्च कर रहे हैं वहाँ पे, तो इंफॉर्मेशन आपको कहीं पे भी मिल सकती है। सपोज आप एक क्रिकेट मैच देख रहे हैं तो उसमें दिखाते हैं ना कि क्रिकेटर का बैटिंग एवरेज क्या है, बॉलिंग एवरेज क्या है, क्या स्ट्राइक रेट है। आपने रिजल्ट्स देखे, इलेक्शन रिजल्ट होता है तो वहाँ पे पोलिंग रिजल्ट वगैरह दिखाते हैं, राइट। आप ऐसे ही न्यूज़ में दिखाते हैं कि डिफरेंट सिटीज़ में क्या टेम्परेचर रहने वाला है। तो ये सब इंफॉर्मेशन ही तो है, हम इंफॉर्मेशन से एक्चुअली घिरे हुए हैं। तो जब हम किसी भी इंफॉर्मेशन से, मतलब ऐसे न्यूमेरिकल फिगर्स को या फिर बिना न्यूमेरिकल फिगर्स को जब कलेक्ट करते हैं किसी एक डेफिनेट पर्पस के लिए, तो उसको हम नाम देते हैं डेटा, कि ये हमारे पास एक डेटा है, राइट। उस डेटा में से आप मीनिंगफुल जो आपके इंफॉर्मेशन है उसको सेपरेट करते हैं एंड इसी सेपरेशन को, मतलब ये जो सेपरेशन होता है किसी भी मीनिंगफुल डेटा का, उसको हम mathematics में ब्रांच में कहते हैं Statistics, या फिर शॉर्ट में लोग कहते हैं स्टैट्स, राइट। तो यही Statistics आपको मदद करते हैं चीजों में से जो मीनिंगफुल आपके लिए, किसी भी चीज में से आपके लिए जो मीनिंगफुल डेटा हो सकता है वही होता है हमारा Statistics. ओके, सपोज हमारे पास नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा था कि classification कैसे करते हैं डेटा का ungrouped और ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी में। कुछ डेटा होता है जिसको आप ungrouped कहते हैं, कुछ होता है जिसको आप ग्रुप्ड कहते हैं, राइट। एंड आपने क्या पढ़ा था कि graphs की मदद से या फिर हिस्टोग्राम की मदद से, frequency polygons की मदद से हम उस डेटा को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे कि mean, median एंड mode क्या होता है। वेल, आपने नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा है mean, median एंड mode, पर आपने तब पढ़ा था ungrouped data के लिए, जो डेटा ungrouped था। बट इस चैप्टर में हम मेनली फोकस करेंगे grouped data के ऊपर, कि जब एक डेटा, क्योंकि हमारे पास देखिए ungrouped data को आप तब स्टडी कर सकते हैं जब बहुत छोटी क्वांटिटी में आपके पास डेटा हो, बट एक लार्ज स्केल पे अगर आपको डेटा मिल जाए तो आपको ग्रुप डेटा चाहिए होगा उसको स्टडी करने के लिए टाइमली। तो ऐसे डेटा को हम कैसे स्टडी करेंगे, उसका mean, median एंड mode कैसे निकालेंगे। ऑल्सो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे ओजाइव्स के बारे में। ये हमारा एक फ्रीक्वेंसी कर्व्स होते हैं, तो इस इसके बारे में भी हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ओके गाइस, Thank you.
tutorialspoint.com. Simply easy learning.